कोई बुजुर्ग अगर मेरी विधानसभा के अंदर कोई परेशान है अपने घर से, अपने बच्चे से, तो मैं हर उस बुजुर्ग की जिम्मेदारी अपने सर पे लूंगी। अब मैं बात करती हूँ बच्चों की। अब बच्चे जो होंगे मेरी विधानसभा में एक भी बच्चा अशिक्षित नहीं होगा, हर बच्चे को मैं शिक्षा दिलाने का काम करूंगी। और शासन प्रशासन, एक और बड़ी बात मैं कहना चाहूंगी कि मेरी जनता को मेरे पास नहीं आना पड़ेगा, सीधा शासन प्रशासन उनका काम करेगा। और अगर शासन प्रशासन काम नहीं करेगा तो मैं अपनी जनता की लड़ाई खुद खड़ी होकर लड़ूंगी।
देखिए, कांग्रेस ने भी लोकसभा चुनावों में नारा दिया था कि हाथ से हालात बदलेंगे, तो क्या लग रहा है इस बार बल्लभगढ़ के भी हालात बदलने वाले हैं?
देखिए, मुझे आशा है, विश्वास है और जनता का प्यार भी मुझे मिल रहा है।
जी।
और मेरी इंटेंशन बिल्कुल क्लियर है कि मैं जनता के लिए ही नेता बनना चाहती हूँ और जनता के लिए काम करना चाहती हूँ और बखूबी बल्लभगढ़ में पूरे बल्लभगढ़ को चमकाने का प्रयास करूंगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं देश रोजाना और मैं किरण शर्मा। देखिए, हाल ही में लोकसभा चुनाव समाप्त हुए हैं और इस बीच अब विधानसभा चुनावों की तैयारियों में लोग जुट गए हैं। इस समय हमारे साथ मौजूद है वंदना सिंह जी। कांग्रेस की राजनीति में बेहद ही सक्रिय रही हैं काफी लंबे समय से। कुमारी शैलजा के साथ भी उनको देखा गया था, हर जगह इन्होंने कुमारी शैलजा के साथ नजर आई लोकसभा चुनावों के दौरान, और अब खुद राजनीति में आने का इन्होंने मन बना लिया है। अब इन्होंने बल्लभगढ़ विधानसभा से अपनी दावेदारी के लिए आगे आई हैं और चाहती हैं कि बल्लभगढ़ में जो अभी तक विकास नहीं हुआ है वो विकास बल्लभगढ़ के लोगों तक पहुंचाया जाए। और एक महिला एडवोकेट होने के नाते मैम सबसे पहले जानना चाहूंगी कि जैसे कि आपने मन बना लिया है कि अब बल्लभगढ़ के लोगों को जो विकास अभी तक नहीं मिला है, सबसे पहले आपके बारे में जानना चाहती हूँ कि कैसे एक एडवोकेट के जरिए आपने मन बनाया कि राजनीति में आते हैं।
देखिए, राजनीति में उतरने का जो मेरा मकसद है, एडवोकेट होते हुए देखा कि लोगों की समस्याओं को सुनने वाला कोई नहीं है, प्रशासन सुनता नहीं है, नेताओं के हिसाब से प्रशासन चलता है।
जी,
जो दबा है, कुचला वर्ग है, जो गरीब वर्ग है, महिलाएं हैं, उनको ताकत देने के लिए मैं मैदान में उतरी हूँ और जो हर दबे हुए व्यक्ति को मैं ऊपर उठाने का प्रयास करूंगी। इसी मंशा से मैं मैदान में उतरी हूँ। Ballabhgarh Vidhansabha मेरी जन्मभूमि है, वहाँ मेरा सेक्टर 22 में जन्म हुआ है, तो मैं अपने जन्मभूमि के कर्ज को भी अदा करना चाहती हूँ।
जी,
वहाँ के लोगों को मैं वो सारी चीजें देना चाहती हूँ जिस चीज से वंचित इस सरकार ने और यहाँ के विधायक जी ने रखा है।
राजनीति की बात करने से पहले आपके कुछ निजी जीवन के बारे में जानना चाहेंगे कि कैसे एक महिला होते हुए आप बताएं जरा कि कैसे एक महिला के तौर पर कितनी चुनौतियां हैं जो वो जीवन में देखने को मिलती हैं और आप राजनीति में आने का मन।
देखिए, जीवन पूरा ही एक चुनौती है।
जी
अब हम कहें कि राजनीति में ही चुनौतियां हमें सहनी पड़ती हैं, ऐसा नहीं है।
जी।
आप अगर कुछ करना चाहते हो दूसरों के लिए तो जीवन पूरा चुनौती से भरा हुआ है और मैं इसको चुनौती नहीं मानती हूँ। अगर आपको किसी को कुछ देना है ऑनेस्टली तो आपको मैदान में उतरना पड़ेगा और बिना किसी बात की परवाह करे हुए आप चलते जाइए और ईश्वर आपको वो मुकाम देता है जो आप पाना चाहते हो। तो मैं नहीं मानती कि कोई चुनौती है। जीवन संघर्ष में सबका है, आपका भी होगा और उनका भी होगा। मेरा कोई संघर्ष में जीवन में राजनीति में आना ही नहीं समझती कि हम संघर्ष कर रहे हैं। संघर्ष करना चाहिए, संघर्ष के माध्यम से ही एक अच्छा रास्ता मिलता है।
देखिए, आपने बताया कि काफी समय से आपकी जन्मभूमि भी है बल्लभगढ़, तो बल्लभगढ़ वैसे तो बात करें पूरे फरीदाबाद की जो जगह जगह जो विकास है वो तो बारिश के समय भी देखने को मिलता है और इस समय भी बारिश का ही चल रहा है। क्या लगता है कि कौन सी वो कमियां रही है सरकार में जो उन्हें पूरा करने की बेहद जरूरत है?
देखिए, सरकार की कमी की बात आप करते हैं, सरकार ने किया ही क्या है?
जी। हम्म हम्म
सरकार बताए जनता को। जनता आज हाहाकार करके चिल्ला चिल्ला के बोल रही है कि आप हमें जो नालियां हैं उनको साफ करा दो, जो गंदा पानी आप हमें दे रहे हो वो साफ पानी हमें दे दो, सड़कें टूटी हुई हैं वो सड़कें बना दो, हमारे बच्चे जो है बेरोजगार हैं उनको रोजगार दे दो।
हम्म हम्म
अभी बल्लभगढ़ में मैं बताऊं, एक धरना प्रदर्शन अपना भीकम कॉलोनी के लोगों के साथ मैंने किया।
जी।
वहां पे गटर बंद थे और इतने इतने आप पैर डूबे हुए, वो सारा गंदगी का पानी, उसमें से सारी जनता निकल रही है। आप डीसी को कह लिया, कमिश्नर को कह लिया, वहां के और जई को कह लिया, जो भी प्रशासन के अधिकारी हैं सबको कह लिया, लेकिन किसी के भी कान पर जू नहीं रेंग रही है। तो हमने धरना प्रदर्शन किया, उसके बावजूद भी एक छोटी सी मशीन लाकर उन्होंने डाल दी और फिर भी वहां पे गटर जाम पड़े हुए हैं। तो ये जो सरकार है, भाजपा सरकार, और इनके जो विधायक हैं, जो मौजूदा विधायक हैं मूलचंद शर्मा जी बल्लभगढ़ के अंदर, वो जनता को कुछ समझ ही नहीं रहे हैं।
हम्म
वो कह रहे हैं कि चुनाव आएगा और ये हमें वोट देंगे, हम फिर से बन जाएंगे। तो ये जो एक अहंकार है वो नहीं होना चाहिए। अगर हम किसी सामाजिक कार्य में उतर रहे हैं, हम पॉलिटिकल फील्ड में उतर रहे हैं, तो हमारा कर्तव्य बनता है कि जिस वोट से हम बन के आ रहे हैं उस हर वोटर का हम सम्मान करें, उसकी हर बात को सुने, ना कि एक जन सैलाब हमारे पास आएगा तभी हम सुनेंगे। लेकिन मैंने जो देखा कि जनता के लिए एक ऐसा व्यक्तित्व चाहिए जो जनता के बीच का हो, जनता की बात सुनने वाला हो, ना कि नेता हो। नेता जनता बनाती है, लेकिन आप अपने आप को नेता ना समझो।
देखिए, आपने एक तरह से मन बनाया है कि कहीं ना कहीं अब जो बल्लभगढ़ का है आपको आगे विकास करना है और आप इस बार विधानसभा चुनावों में तैयारी भी कर रही हैं, तो क्या लग रहा है, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि किन मुद्दों को लेकर आपने तैयारी में लगी हैं, सोच रही हैं कि कहीं ना कहीं इन जगहों पर विकास बेहद जरूरी है?
देखिए, पूरे बल्लभगढ़ को अगर लें, सेक्टर 22, संजय कॉलोनी, सेक्टर 23, कहीं पर भी विकास तो नहीं है।
जी। हम्म।
मेरा सिर्फ और सिर्फ विधानसभा को लेके क्या है, मैं चाहती हूँ कि हर घर रोजगार होना चाहिए, हमारी महिलाओं का सम्मान होना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी।
जो पुलिस प्रशासन है, जो प्रशासन और भी जो प्रशासन है, वो जनता की एक आवाज पे काम करना चाहिए। जनता को ये नहीं कि हम नेता के पास जाएंगे, मैं विधायक बनूं तो वो मेरे पास है तभी उनका काम होना चाहिए।
हम्म।
एक ऐसा विधायक होना चाहिए कि वो प्रशासन को ये कह के रखे कि भाई मेरी विधानसभा में अगर किसी को भी प्रॉब्लम है, अगर वो आपके पास आता है तो आपको काम करके देना होगा। अगर यदि आप काम नहीं करोगे तो जो हमारी पावर है हम उसका इस्तेमाल करेंगे। तो मैं नहीं चाहूंगी कि मैं विधायक बनने के बाद कि मेरे दरवाजे मेरी जनता चल के आए। मैं ये चाहूंगी कि मैं गली गली जाऊं, उनसे पूछूं, जैसे मैं आज गली गली जा रही हूं कि मैं पूछूंगी जाके उनसे कोई परेशानी तो नहीं है। और पहले तो परेशानियां मैं ही खत्म करूंगी उनकी कि जनता को परेशानियां नहीं लेके आनी है। लेकिन फिर भी मैं बनने के बावजूद भी हर घर जाऊंगी, पूछूंगी कि यदि किसी को समस्या है तो मैं आ रही हूं, आपको मेरे दरवाजे आने की जरूरत नहीं है।
मैं अब सबसे बड़ी बात कर लूं, अगर बल्लभगढ़ का जो बस स्टैंड है उसका जो हाल बारिश के समय चाहे वैसे भी मतलब उसकी हालत कुछ ठीक नहीं है। क्या लग रहा है कि वहां पर विकास की कैसे सख्त जरूरत है, क्योंकि जरूरी नहीं है कि सिर्फ यहीं के लोग ही उस जगह से आते जाते हैं, बाहर के लोग भी आते जाते हैं, उसका क्या असर पड़ता है?
देखिए, खाली सड़कों को ही हम ना देखें।
जी।
आप बल्लभगढ़ के हर जगह पे जाइए, हर जगह कूड़ा मिलेगा।
हम्म।
बस स्टैंड तो आपने बाहर बाहर से देखा होगा तो आपको महसूस हुआ।
हम्म। हम्म।
आप जरा 10 दिन भी दौरा करके देखिए, नालियां बंद मिलेंगी, पानी पूरा घर भी पानी के अंदर तैर रहे होंगे और कूड़े के ढेर आपको जगह जगह मिलेंगे।
हम्म।
ये तो बहुत ही नॉर्मल चीज है कि जो कि नेता को और सरकार को करनी चाहिए। और भी अत्याचार जनता के ऊपर हो रहे हैं। आपको सेक्टर 3 का एक मुद्दा बताती हूं मैं।
जी।
एक बच्चा बेचारा गायब है और वो बच्चे पुलिस से बार बार उसके घर वाले जाके गुहार कर रहे हैं कि भाई वो बच्चा मिलना चाहिए।
हम्म।
अब जैसे ही वहां के लोगों ने धरना प्रदर्शन किया तो पुलिस का एक रवैया देखिए, पुलिस ने धरना प्रदर्शन वाले लोगों पर ही एफआईआर दर्ज कर दी।
हम्म।
तो ये भी चीजें हमें देखने की जरूरत है। जब मैं शासन में आऊंगी तो ऐसा एक भी दिन देखने को मेरी जनता को नहीं मिलेगा। एक खुशहाल जिंदगी जीने चाहता है हर व्यक्ति। हर व्यक्ति वोट कास्ट करने जाता है, लाइनों में लगता है, वो ये चाहता है कि जिस व्यक्ति को हम वोट देने जा रहे हैं वो हमारी सुनेगा। तो एक ऐसा माहौल देने की जरूरत है। मैंने बल्लभगढ़ विधानसभा चुनी है क्योंकि मेरी जन्मभूमि है, तो मैं उस पर पहले काम करूंगी और आगे भी लोगों को यही समझाऊंगी कि अपनी वोट का इस्तेमाल जो है हमें अच्छे व्यक्तित्व को देने के लिए करना चाहिए।
महिलाएं हैं आप, और महिलाओं को लेकर अगर जानना चाहें कि क्या लग रहा है कि महिलाओं को लेकर आप कुछ अच्छा लाएंगी, क्योंकि बल्लभगढ़ की जो महिलाएं हैं, वैसे तमाम महिलाओं को एक आस रहती है कि अगर कोई महिला नेत्री हमारे लिए खड़ी हुई है तो वो हमारी जरूर सुनेगी।
बिल्कुल, देखिए महिलाएं महिलाओं के साथ बड़ा कंफर्टेबल फील करती हैं।
जी,
वो मेरे को रात को 12 बजे भी कॉल कर सकती हैं, 1 बजे भी कॉल कर सकती हैं।
अभी भी आपके पास ऐसा कुछ होता आता होगा?
और हाँ, आते हैं मेरे पास कॉल भी आते हैं और मैं समस्याओं का जितना मेरे से निदान होता है मैं उनका निदान करती हूँ।
जी।
और बल्कि मैंने सबको बोल रखा है जहाँ जहाँ मैं जाती हूँ कि अगर आपको कानूनी मदद चाहिए तो सिंगल पैनी मैं आपसे नहीं लूंगी और आपकी मैं मदद करूंगी। तो महिलाओं के लिए जो महिलाओं को चाहिए, महिलाओं के अधिकार है, उनकी आवाज मैं बनूंगी और महिलाओं को आगे लाने का मैं प्रयास करूंगी, राजनीति में भी लाने का प्रयास करूंगी और सामाजिक स्तर पे उनकी मदद करूंगी और भी जो घरेलू उनकी समस्याएं हैं उनमें भी उनकी मदद करूंगी।
आपने बेरोजगारी की बात की कि बल्लभगढ़ के युवाओं को रोजगार, तो बल्लभगढ़ में शिक्षा का क्या सब कुछ, शिक्षा का कैसा है, स्कूल वगैरह वहां पर कैसे हैं?
देखिए, बहुत सारी चीजें करने की जरूरत है। जब किसी भी चीज को हम लेते हैं तो उसमें हर चीज को हम लेके चलेंगे। जो बच्चा है उसके लिए शिक्षा की व्यवस्था का भी वो प्रयास करेंगे कि हर बच्चे को हमें शिक्षा दिलाई जाए, कोई भी बच्चा मेरी विधानसभा के अंदर वो अशिक्षित ना रहे। और जो युवा हमारा पढ़ा लिखा है, बेरोजगार है, मेरा ये प्रयास रहेगा कि हर युवा को रोजगार मिलना चाहिए, चाहे वो रोजगार सरकारी हो, चाहे वो प्राइवेट हो, चाहे वो किसी भी माध्यम से हो। मेरी विधानसभा के अंदर बेरोजगारी मैं कैसे कैसे खत्म कर सकती हूँ, पूरे प्लान के साथ इस कार्य को भी करने का प्रयास कर।
देखिए, कांग्रेस, आपने जैसे बोला कि मूलचंद शर्मा जी के आपने जिक्र किया कि जब लोग उनके पास जाते हैं तो कहीं ना कहीं जो समस्याएं हैं वो कहीं ना कहीं सॉल्व नहीं हो रही है, जब भी आज का जो भी चीजें हैं वैसी की वैसी ही बनी हुई है, लोग आज भी वही चीजें फेस कर रहे हैं। तो किस तरह से आपने बोला कि कहीं ना कहीं ये एक घमंड के तौर पर है। अभी हाल ही में लोकसभा चुनाव हुए और 5 जगहों पर जो है कांग्रेस ने बाजी मार ली, तो क्या लग रहा है इस बार बल्लभगढ़ से आप बाजी मार लेंगी?
देखिए, मुझे आशा है, विश्वास है और जनता का प्यार भी मुझे मिल रहा है और मेरी इंटेंशन बिल्कुल क्लियर है कि मैं जनता के लिए ही नेता बनना चाहती हूँ और जनता के लिए काम करना चाहती हूँ।
जी।
और बखूबी बल्लभगढ़ में पूरे बल्लभगढ़ को चमकाने का प्रयास करूंगी। और बल्लभगढ़ में जो जो समस्याएं हैं, खाली गली की समस्या, पानी की समस्या, बिजली की समस्या, सड़कों की समस्या, ये समस्या तो आंखों से सबको दिख रही है, लेकिन जो लोगों को और भी समस्याएं वो जो झेलनी पड़ रही हैं, उन समस्याओं से भी मैं उनको निदान दिलाने की पूरा प्रयास करूंगी।
आप एक महिला एडवोकेट हैं और आपने बताया जिस तरह से महिलाएं भी आपके पास आती होंगी, तो क्या समस्या आपको लगती है महिलाएं आपके पास अक्सर लेकर आती हैं कि हमें कुछ ऐसा हो जो उनके जगह, मतलब कई जगह सुनवाई के बाद भी ना सुनी जा रही हो?
देखिए महिलाओं पे,
बीजेपी के एक तरह से बात करेंगे, बीजेपी राज में।
देखिए बीजेपी के राज में सभी लोग दुखी हैं, एक खुशहाल जीवन महसूस नहीं कर रहे हैं, एक काला दिन में भी काला काला सा दिन लोग महसूस कर रहे हैं।
जी। हम्म हम्म
और सुरक्षा की बात करें तो सुरक्षा कहीं पर भी नहीं है, पुलिस प्रशासन सुनने को बिल्कुल राजी नहीं है, क्योंकि उनको ऊपर से संरक्षण है, मैं यही बोलूंगी।
हम्म।
क्योंकि कोई भी अगर क्राइम होता है या कोई भी अगर कोई व्यक्ति आपके पास समस्या लेके आता है तो आपका कर्तव्य बनता है कि उस समस्या का निदान करे। लेकिन आज सभी लोग प्रशासन के बड़े ही मतलब ऐसे हो गए हैं कि उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, आप आओ, मतलब कोई किसी के अंदर करुणा का भाव मैं नहीं देख रही हूँ, किसी के अंदर ये नहीं है कि किसी की समस्या है तो उसको हमें कैसे निदान करा जाए। तो बड़ा बेखौफ सा माहौल है, आप देखेंगे तो जनता भी बड़ा मतलब खौफ के अंदर जी रही है और शासन प्रशासन नेता बहुत ज्यादा बेखौफ है।
देखिए, कांग्रेस ने भी लोकसभा चुनावों में नारा दिया था कि हाथ से हालात बदलेंगे, तो क्या लग रहा है इस बार बल्लभगढ़ के भी हालात बदलने वाले हैं?
बिल्कुल बदलेंगे, क्योंकि जो कांग्रेस का हाथ है वो हर जनता का हाथ है, तो हाथ से हालात अवश्य बदलेंगे और बल्लभगढ़ चमकेगा, पूरा haryana चमकेगा, haryana में कांग्रेस की सरकार बनेगी और एक खुशहाली haryana के लिए कांग्रेस का हाथ लेके आने वाला है।
जी। देखिए, हमारे साथ मौजूद थी वंदना सिंह जी, जो कि महिला एडवोकेट भी हैं और साथ में अब बल्लभगढ़ विधानसभा से तैयारी कर रही हैं विधानसभा में उतरने की। साथ में उन्होंने बताया कि किस तरह से बल्लभगढ़ के लोगों की समस्याएं हैं और अगर बल्लभगढ़ के लोग इस बार कांग्रेस को चुनते हैं तो वो किन समस्याओं पर काम करेंगी। साथ में आपसे पूछना चाहती हूँ कि जो महिलाएं हैं, अक्सर जैसे महिलाएं, आपने सबकी बात की, इसमें बच्चे, बेरोजगार, महिलाओं को लेकर कुछ 5 पॉइंटों के जरिए आप अपना बताएं कि इन मुद्दों पर मैं बल्लभगढ़ के लोगों से वोट मांगना चाहती हूं और अगर मैं आई तो इन मुद्दों को बेशक हल करूंगी।
देखिए, पहला मुद्दा है कि मैं जो पानी की समस्या है बल्लभगढ़ के अंदर, जगह जगह अपने आरओ के छोटे छोटे वो कैंटर लेके चलते हैं और जगह जगह 10-10 रुपए का पानी लोग खरीदते हैं, तो पानी की व्यवस्था पूरे बल्लभगढ़ के अंदर भरपूर करूंगी।
जी। जी। जी।
पानी की जो काले पानी की समस्या है, खारे पानी की समस्या है, ये समस्या बल्लभगढ़ में मेरे आने पर नहीं रहेगी।
जी।
दूसरा मुद्दा, जो अपने नाले हैं, जो गटर्स हैं, गटर कोई भी नहीं रुकेगा और जो सारी पाइपलाइन है मैं अंडरग्राउंड कराने का पूरा प्रयास करूंगी, क्योंकि मैं गंदगी खुद भी पसंद नहीं करती हूँ और मैं नहीं चाहूंगी कि मेरी विधानसभा के लोग गंदगी के अंदर रहें।
जी। हम्म।
दूसरी बात, जो कूड़े के ढेर लगे हुए हैं, आपको बल्लभगढ़ के अंदर मेरे आने पर कूड़े का ढेर एक तिनका भी पूरे बल्लभगढ़ के अंदर नहीं मिलेगा। अब मैं मेन मुद्दे पे आती हूँ, आपको बल्लभगढ़ के अंदर क्राइम नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म।
और दूसरा, जो बेरोजगार मेरे भाई मेरी बहनें युवा घूम रहे हैं, वो बेरोजगार आपको नहीं मिलेंगे। चाहे मैं किसी भी माध्यम से उनको रोजगार दूं, उनके घर में चूल्हा जलवाने का काम मैं करूंगी। और अब मैं बात करती हूँ युवाओं की, मैंने बात करी महिलाओं की। महिलाओं के अधिकारों की लड़ाई पूरी लड़ूंगी, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे घरेलू हो।
हम्म।
अब मैं आती हूँ अपने बुजुर्गों के ऊपर, क्योंकि मैं खुद बुजुर्गों से बहुत प्यार करती हूँ।
हम्म।
अपने बुजुर्गों के लिए जहां उनकी पेंशन नहीं बन रही है, उनकी पेंशन बनवाने का प्रयास करूंगी। और खुद मेरा एक प्लान है कि बुजुर्गों के लिए मैं एक बड़ी योजना है मेरे मन के अंदर, मैं हर बुजुर्ग का सम्मान करना चाहती हूँ।
हम्म।
और कोई बुजुर्ग अगर मेरी विधानसभा के अंदर कोई परेशान है अपने घर से, अपने बच्चे से, तो मैं हर उस बुजुर्ग की जिम्मेदारी अपने सर पे लूंगी। अब मैं बात करती हूँ बच्चों की। अब बच्चे जो होंगे मेरी विधानसभा में एक भी बच्चा अशिक्षित नहीं होगा, हर बच्चे को मैं शिक्षा दिलाने का काम करूंगी। और शासन प्रशासन, एक और बड़ी बात मैं कहना चाहूंगी कि मेरी जनता को मेरे पास नहीं आना पड़ेगा, सीधा शासन प्रशासन उनका काम करेगा। और अगर शासन प्रशासन काम नहीं करेगा तो मैं अपनी जनता की लड़ाई खुद खड़ी होकर लड़ूंगी। इन मुद्दों पे मैं विधानसभा के अंदर आना चाहती हूँ और कानून की सहायता मैं आज भी दे रही हूँ अपनी विधानसभा को फ्री ऑफ कॉस्ट। और आने वाले समय पे मेरी टीम भी, जैसे आज मेरी टीम काम कर रही है बल्लभगढ़ विधानसभा के लोगों के लिए, फ्री उनको कानूनी सहायता दे रही है। और आने वाले समय पे ये जो मेरा काम चल रहा है फ्री कानूनी सहायता देने का, ये चलता रहेगा जब तक मेरा जीवन है, क्योंकि मेरी टीम है और मैं खुद कानून की ज्ञाता हूं, तो मैं समझ सकती हूं कि कहाँ कहाँ खामियां हैं।
जी।
तो आपने देखा कि विधानसभा में मैंने आपको बता दिया ये कमियां हैं। बिजली की समस्या भी नहीं रहेगी। एक और बड़ा मुद्दा है, जो बिजली के बिल, जिसका एक कमरा है और उसको लाख रुपए का बिल आता है, ये समस्या आते ही मेरे विधानसभा में विधायक बनते ही ये बिजली का 1 लाख रुपए का बिल नहीं रहेगा।
हम्म।
एक कमरे का बिल जो 500 रुपए का बनता है वो 500 रुपए का ही कराने का काम करूंगी।
ऐसा कोई मुद्दा आपके सामने आया?
मैं घर घर जा रही हूँ, आप जाइए, एक कमरे का जिसका घर है, एसी उसके घर में नहीं है, अगर मानो एसी भी है तो लाख रुपए का बिल किसी का आ सकता है।
जी। हम्म। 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 हम्म।
विधानसभा में जगह जगह यही समस्या है। आप समझिए कि किस तरीके से ये सरकार, ये प्रशासन और ये नेता हमारी जनता को परेशान कर रहे हैं। आप लोगों को तो कूड़े की, नाली की ये समस्याएं पता है, मुझे उनका दर्द पता है जो दर्द वो लोग झेल रहे हैं। एक गरीब आदमी जो 10,000 रुपए कमा के लाता है, वो लाख रुपए बिल तो बेचारा साल में भी नहीं भर पाएगा। वो अपना घर चलाएगा या बिजली का बिल भरेगा। अगर वो जाता है जई के पास अपने बिल को रेक्टिफाई कराने तो उसको भगा दिया जाता है। अब वो बेचारा कोर्ट में, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे केसेस आए हैं, अगर वो कोर्ट में जाता है तो वकील को उसको फीस देनी पड़ेगी, तो व्यक्ति क्या है, एक तड़प रहा है। मैं इसको यही बोलूंगी, तो जो जनता को जिस तरीके से परेशान किया जा रहा है, मैं जनता के हर दुख को जानती हूँ, तो उसके हर दुख को सुख में परिवर्तित करने का काम करूंगी।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। देखिए, जैसे इन्होंने बताया कि बल्लभगढ़ के जो लोग हैं, निजी वहाँ के निवासी भी हैं ये, और तमाम जो लोग हैं वो उनके पास अपनी समस्याएं लेकर आते हैं और उन्होंने बताया भी कि किस तरह से बल्लभगढ़ के लोगों को परेशानी है। एक एडवोकेट हैं तो ज्यादातर जब भी आप लोगों को कोई समस्याएं होती हैं तो लोग कानून का दरवाजा खटखटाते हैं, तो इनसे बेहतर और कौन हो सकता है। अगर आप इनको चुनेंगे बल्लभगढ़ विधानसभा के लिए तो कहीं ना कहीं देखिए, जब हम लोगों को कोई समस्याएं होती हैं तो हम एडवोकेट के पास कानून का रास्ता अपनाते हैं और चाहते हैं कि उसका निजात हो। और वंदना सिंह जी खुद एक एडवोकेट हैं, महिला हैं, महिलाओं की समस्याओं को जानती हैं कि किस तरह से बल्लभगढ़ में जो विकास है वह अभी तक नहीं हुआ है। तमाम इन्होंने मुद्दे हमारे साथ बताए कि आज तक बल्लभगढ़ के जो लोग हैं वह किन समस्याओं से जूझ रहे हैं। लोग हमेशा हर बार चुनावों में, चाहे वो लोकसभा हो विधानसभा हो, एक उम्मीद के साथ किसी को वोट देते हैं, लेकिन जैसे ही वोट मिल जाता है उसके बाद जो है लोगों की उम्मीदों पर पानी फिर जाता है। और आप फरीदाबाद की तमाम जगहों पर उस पानी को भरा हुआ भी देख रहे होंगे कि किस तरह से लोग आए दिन इस समस्या से जूझते हैं और आज तक कहीं पर भी इसी समस्या का कोई निजात नहीं। फरीदाबाद में सिर्फ बल्लभगढ़ नहीं, तमाम ऐसी जगहें जहां आज भी बारिश के बाद हालात बद से बदतर हो जाते हैं। तो इस बार लोकसभा चुनावों में तो आपने अपना कीमती वोट लोगों को दिया ही है, विधानसभा चुनावों की तैयारी कर रहे हैं दावेदार हमारे साथ वंदना सिंह जी थी, और अब इस बार आपके हाथ में है सब कुछ कि आपको किसको चुनना है। बल्लभगढ़ से इस साथ हमारे साथ मौजूद थी। बल्लभगढ़ की जनता क्या चाहती है, जो लोग इस देख रहे हैं कि आखिर बल्लभगढ़ में वंदना सिंह जी के आने के बाद क्या कुछ बदलाव हो सकते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप किसे चुनते हैं। लेकिन हमारी आशा है कि आप जिसे भी चुने एक अच्छा वोट और अपना कीमती वोट उस इंसान को दें जो आपके लिए आगे काम आए। इसी तरह की कुछ खास खबरों के लिए देखते रहे देश रोजाना। फिर जुड़ेंगे आपके साथ एक नए दावेदार के साथ। जब तक ले देखते रहे देश रोजाना। नमस्कार।